हेलो स्टूडेंट्स, कृपया आप अपने हिंदी पाठ्य पुस्तक लीजिए और पेज नंबर फोर्टी सेवन खोलिए। हमने लेसन सात पढ़ा था, आइए आज इसका प्रश्न उत्तर हम आलोचना करते हैं। पहला है, अब बताइए, यह मौखिक वाला प्रश्न, हाथी दादा ने किसको इकट्ठा किया? मित्रों को। फिर दूसरा, दावत देने की किसने सोची? हाथी दादा ने। ठीक है, फिर लिखित प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। का, ढोल किसने बजाया था? भालू ने ढोल बजाया था। फिर अगला पेज, गन्ने और केले का प्रबंध किसने किया? हाथी ने। तोता क्या लेकर आया था? मीठे जामुन। गाजर का हलवा किसने बनाया था? खरगोश और बिल्ली। ठीक है, फिर दो नंबर, चित्र की सहायता से वाक्य पूरा कीजिए। ये देखिए, चित्र देखकर यहाँ पर आपको खाली स्थान भरना है। ये है भालू, भालू ढोल ले आया, लोमड़ी बाजा ले आई, खरगोश गाजर लाया और बिल्ली चीनी वो दूध लेकर आई, तोता मीठे आम और वेर लाया। फिर तीन नंबर, सही उत्तर पर शुद्ध यानी टिक का निशान लगाइए। दूध लेकर कौन आया? बिल्ली। दावत कहाँ हो रही थी? जंगल में। फिर तीन नंबर, मिठाई का थाल किसने मंगवाया? शेर ने। लड्डू का थाल किसने सजाया? बंदर ने। सज धज कर कौन आया? चूहा चूहिया। फिर भाषा ज्ञान, ये वाला है ग्रामर भाग का क्वेश्चन आंसर। ओके, तो यहाँ पर देखिए, छोटी ऊ और बड़ी ऊ की मात्रा शब्द में लगाइए। तो यहाँ पर कुछ शब्द दिया गया है, इनमें से इनमें छोटी ऊ की मात्रा और बड़ी ऊ की मात्रा लगाना है। जैसे कि जामुन, जामुन में छोटी ऊ की मात्रा लगेगा। मुर्गी, मुर्गी में छोटी ऊ की मात्रा। फिर गुलाब, फिर हाँ ये है गुलाब, चूहिया। फिर भालू, भालू में बड़ी ऊ की मात्रा, दूध में भी बड़ी ऊ की मात्रा। फिर आलू, आलू में भी बड़ी ऊ की मात्रा और उल्लू में भी बड़ी ऊ की मात्रा। ये देखिए दिया। फिर उसके बाद वचन देखिए, शब्द के जिस रूप से किसी वस्तु को एक या अनेक होने का बोध होता हो उसे वचन कहते हैं। मतलब वचन, हमारे वचन दो प्रकार के होते हैं, एक है बहु एक वचन और दूसरा है बहुवचन। जब एक की मात्रा वाले संख्या होंगी, मतलब जब एक ही वस्तु होगा तो वो एक वचन होगा, और जब अनेक वस्तुएं हो वस्तुएं होंगी वो बहुवचन होगा। जैसे कि घोड़ा, घोड़ा है एक वचन क्योंकि एक घोड़ा है, लेकिन घोड़े होने से हो जाएगा बहुवचन क्योंकि बहुत सारे घोड़े। उसी तरह बिल्ली का है बिल्लियां, केला केले, गाजर गाजरें, तोता तोते, गन्ना गन्ने। तो ये थी सारी शब्दों का बहुवचन। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ देखिए विलोम शब्द। विलोम शब्द मतलब विपरीत शब्द, जैसे कि उल्टा शब्द। मैं आपको बोलूँगी कि दिन, आप लोग उसका विलोम शब्द बोलेंगे रात। मैं आपको बोलूँगी बहुत, आप बोलेंगे कम। तो ये वाला है विलोम शब्द। मत, मतलब आप जो इंग्लिश में पढ़ते हो ना ऑपोजिट वर्ड, तो वही है, ठीक है। तो आइए देखते हैं निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखी है। पहला मित्र, मित्र का होगा शत्रु। फिर बड़ा छोटा, रात दिन, शुरू खत्म, शाम सुबह, अधिक कम। तो ये थी लेसन सात के सभी क्वेश्चन आंसर। तो बच्चों आप लोग अच्छे से देखिए और अच्छे से मैंने जैसे ही जैसे आपने किताब में लिखा है आप भी उसी तरह अपनी किताब में लिखिए और इसको अभ्यास कीजिए।